हेलो फ्रेंड्स, आज आप लोगों से मैं बात करने जा रहा हूँ नीति आयोग रिपोर्ट के बारे में, जो नीति आयोग ने थ्री ईयर एक्शन एजेंडा दिया है 2017-18 से 2019-20 के लिए। उसको बेस्ड करके मैं करंट अफेयर्स की क्लासेस जो है वो फॉर्म कर रहा हूँ, क्योंकि इसकी स्टडी करने के बाद मुझे लगा कि ये आपके यूपीएससी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, प्री के लिए भी और मेंस के लिए भी। और जो स्टूडेंट इस बार मेंस देने जा रहे हैं उनके लिए तो आप ये समझ लो कि ये मस्ट डॉक्यूमेंट है। लेकिन ये बड़ा कम्प्रिहेंसिव है और इसके पीछे हमें बहुत सी चीज़ें को कवर करना पड़ेगा। आज हम बात करते हैं इसमें कौन कौन से चैप्टर हैं, उनमें किन किन चीज़ों को मैं क्लासेस में कवर करूँगा। पहला चैप्टर अगर हम देखते हैं तो three year revenue and expenditure, यानी तीन साल का जो है राजस्व और खर्च का हिसाब किताब है। और कंटेक्स्ट एंड स्ट्रेटजी, सरकार क्या करेगी, इसमें एक्चुअली आंकड़ों से कहीं ज़्यादा सरकार की नीतियों के बारे में बताया गया है। सेकेंड है ग्रोथ आउटलुक, जो भारत की समृद्धि है। और थर्ड वन एक्सपेंडिचर, सरकार के एक्सपेंडिचर क्या है उसको कैसे मेंटेन कर सकती हैं। सेकेंड है economic transformation in major sector, कि जो प्रमुख क्षेत्रक हैं अर्थव्यवस्था के, उसमें सरकार जो है वो कैसे जो है आर्थिक रूपांतरण करने का कार्य करेगी। जिसमें पहला टारगेट उन्होंने लिया है एग्रीकल्चर को, जिसमें फार्मर्स इनकम को डबल करने के जो है वो उन्होंने रोड मैप डिस्कस किए। बहुत ही अच्छे ऑथेंटिक और उन्होंने लगभग सारी चीज़ों को एक जगह समेट दिया है। सेकेंड है ट्रेड, इंडस्ट्री और सर्विसेज, तो भारत में जॉब क्रिएट करने के लिए इनका क्या जो है स्थान है और सरकार क्या करने जा रही है और क्या कर सकती है। थर्ड इन्होंने जो सेगमेंट दिया है वो रीजनल डेवलपमेंट पे है, यानी कि जो क्षेत्रीय विकास है, क्योंकि इसके बिना भारत जो है वो आगे नहीं जा सकता। इसमें अर्बन डेवलपमेंट बहुत ही अच्छा जो है वो सेगमेंट इन्होंने कवर किया है। सेकंड है रूरल ट्रांसफॉर्मेशन, ग्रामीण जो है विकास के बारे में। और तीसरा है रीजनल स्ट्रैटेजी, यानी क्षेत्रीय जो रणनीतियाँ हैं इसके विषय में। ग्रोथ इनेबलर चौथा जो टॉपिक है वो उन घटकों के बारे में बात कर रहा है जो समृद्धि के लिए सबसे आवश्यक हैं। जैसे सबसे पहले ट्रांसपोर्ट एंड कनेक्टिविटी, यानी परिवहन और जुड़ाव। दूसरा है डिजिटल कनेक्टिविटी, यानी डिजिटल जुड़ाव। तीसरा है जो पीपीपी मॉडल होता है, प्राइवेट पब्लिक पार्टनरशिप। चौथा है एनर्जी, यानी ऊर्जा। चौथ पांचवा है साइंस और टेक्नोलॉजी, उसमें सर किस प्रकार जो है साइंस एंड टेक्नोलॉजी भारत के आर्थिक और सामाजिक विकास में जो है वो सहयोगी हो सकती है। आप ये समझिए कि इतना कंटेम्प्रेरी और इतना थिंक टैंक का डाटा है कि आपको इसके बाहर बहुत ज़्यादा चीज़ें पढ़ने की ज़रूरत नहीं रह जाएगी। फिर है इनोवेशन इकोसिस्टम, भारत में नवाचार को बढ़ाने के लिए क्या-क्या किया जा सकता है और नीति आयोग ने उसके लिए क्या रोड मैप सरकार के आगे रखा है। पांचवा चैप्टर की अगर हम बात करें तो गवर्नमेंट आ जाता है, यानी कि यहाँ पॉलिटी से रिलेटेड, क्योंकि बिना गवर्नमेंट के इकोनॉमिक्स जो है रन नहीं करा सकती। तो पहला है गवर्नेंस, तो बहुत ही अच्छे टॉपिक दिए हुए हैं गवर्नेंस लेकर आपके जो है त्रिस्तरीय शासन तक सरकार गवर्नेंस को कैसे आगे लेकर जा सकती है। अगला जो देश का सबसे चर्चित मुद्दा है टैक्सेशन पॉलिसी, यानी कर की जो नीतियां हैं वो क्या होनी चाहिए।
प्रो कंपटीशन पॉलिसीज़, जो कॉम्पिटेटिव फेडरलिज्म है, प्रतियोगात्मक संघवाद, उसके विषय में बात की गई। और रूल ऑफ लॉ, किस तरह के रिफॉर्म्स करके जो है रूल ऑफ लॉ को इस्टेब्लिश किया जा सकता है। तो नो डाउट ये बहुत ही इंपॉर्टेंट हमका हमारा जो है वो सेगमेंट तैयार होता है। अगला हमारा सेगमेंट है सोशल सेक्टर, सामाजिक क्षेत्र को कवर किया इन्होंने। Education and skill development number one. Second है हेल्थ यानी स्वास्थ्य, यानी शिक्षा, और जो अक्सर मैं इसको बोलता भी रहता हूँ क्लासेस में कि एजुकेशन और स्किल डेवलपमेंट ये एक साथ चलता है। तो एजुकेशन क्या होता है, स्किल डेवलपमेंट क्या होता है, भारत की ज़रूरतें क्या हैं। अगला है स्वास्थ्य, क्योंकि बिना स्वास्थ्य के आप जो है जन की लाभांश का फ़ायदा नहीं उठा पाएंगे। और इसके बाद है इंक्लूसिव सोसाइटी, यानी कि समावेशित सोसाइटी, उसमें सभी को जो है वो कैसे साथ लेकर चला जा सकता है। आ, आपका जो सातवां टॉपिक इन्होंने दिया सस्टेनेबिलिटी, उसमें इन्वायरमेंट और फॉरेस्ट को लेकर यानी पर्यावरण को लेकर जो लेटेस्ट डाटा है, और जल प्रबंधन को लेकर जो हमारे जल संसाधन उसके प्रबंधन को लेकर ये बहुत इंपॉर्टेंट सेगमेंट दिया है। तो जैसा कि ये जो है आप उस देख रहे हो कि सात चैप्टर और उनके टोटल थीम्स जो हैं वो नीति आयोग ने अपने डॉक्यूमेंट दिया है। एक्चुअली में अगर आप इसको भी कवर कर लेते हो तो contemporary economics, contemporary policies, governance की पॉलिसीज़, पर्यावरण से रिलेटेड मुद्दे, ये आपकी पूरी तरह से पकड़ में आ जाएंगे। तो आपको जो है ये कह सकते हो कि ये एक ऐसा बेस है जो आपको बहुत मजबूत करेगा, बहुत ही ज़्यादा मजबूत करेगा। इसकी क्लासेस मैं बाईस जुलाई से शुरू कर रहा हूँ। जो हमारे करंट अफेयर्स के रेगुलर स्टूडेंट हैं वो तो आ ही सकते हैं। अगर कोई स्टूडेंट जो मेंस का एग्ज़ाम दे रहे हैं तो लगभग इसमें मान के चलिए कि आपकी छः से सात क्लासेस मैं लूँगा, जिसमें कि मैं इसके बेस को कवर कराते हुए यानी प्री के लिए क्या दो हज़ार अट्ठारह प्री के लिए क्या क्या हिट करेगा यहाँ से और हिट करेगा, क्योंकि इन्होंने इतना बढ़िया लिखा है और ये थिंक टैंक के रूप में काम कर रहे हैं। और आप समझ लीजिए कि प्रिपेयर्ड मटेरियल है आपका, मतलब अगर आप इसको प्रिपेयर भी कर ले जाते हो, इसके आगे पीछे थोड़ा सा जोड़ कर पढ़ लेते हो और आर्ग्यूमेंट्स के साथ चले जाते हो, तो आपका ये समझ लीजिए कि to the point hit material है, आपको बहुत ज़्यादा इधर उधर भागने की ज़रूरत नहीं है। सवाल है कि बस ये मटेरियल इंग्लिश में है तो मैं इसको पूरा हिंदी और इंग्लिश दोनों में पढ़ाऊँगा। तो जो स्टूडेंट इस बार मेंस दे रहे हैं उनके लिए तो ये समझ लो कि मस्ट है ये, इसके बिना अगर आप गए तो आप अपने कम से कम कम से कम आठ से नौ क्वेश्चन का नुकसान करोगे, मिनिमम की बात कर रहा हूँ। और इसके अगर सेक्टर्स को जोड़ोगे तो आपके कम से कम पंद्रह क्वेश्चन मुझे हिट करते हुए दिखाई पड़ रहे हैं यहाँ से, जितना मैंने इसकी स्टडी की। तो इस पर मैं क्वेश्चन आंसर कराना, इस पर एसए के टॉपिक प्रिपेयर कराना, इसके साथ जोड़कर इसके फंडामेंटल्स को पढ़ाना, ये मैं लगभग सात से आठ क्लासेस में यहाँ करूँगा। और डेफिनेटली ये जो है वो आपका एक बहुत साउंड बेस तैयार कर देगा जो स्टूडेंट दो हज़ार अट्ठारह के लिए जा रहे हैं, तो उनको इससे बहुत आगे चल के लाभ मिलेगा, क्योंकि तीन साल तक ये डॉक्यूमेंट गवर्नमेंट का विजनरी सेगमेंट रहेगा। मेंस वालों के लिए उनको एक बड़ा लाभ यहाँ मिलने जा रहा है। उनकी मैंने सात से आठ क्लासेस की फ़ीस भी बहुत कम रखी है, केवल दो हज़ार रुपये, जिसमें नीति के पूरे डॉक्यूमेंट्स को वो ईजिली कवर कर सकते हैं।
तो यहाँ पर जो है हम लोग 22 जुलाई से जो है क्लासेस शुरू कर रहे हैं दो बजे OJAANK IAS अकेडमी में। लेकिन इन टॉपिक्स को अगर आप भी कवर कर सकते हैं तो करिए, कंप्रीहेंसिव डॉक्यूमेंट है ये, आ, लेकिन ये बहुत इंपॉर्टेंट है। मतलब ये आप ये समझ लीजिए, आप इधर उधर भटकने के बजाय अगर इस पर फोकस करते हैं, इसके साथ और चीज़ों को जोड़कर पढ़ते हैं, तो आपका इतना बड़ा सेक्टर तैयार हो जाएगा जिसमें आप अपने मार्क्स को बहुत अधिक जंप करा पाएंगे, एसए के लिए भी और मेंस के लिए और पीटी के लिए, तीनों के लिए। तो दोस्तों स्वागत है आप लोगों का 22 जुलाई को, या अगर आप घर पे भी इसे पढ़ सकते हैं तो इन टॉपिक्स को ज़रूर पढ़ें, ये आपके लिए बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। Thank you दोस्तों, OJAANK IAS अकेडमी के साथ जुड़े रहिए। और मेरे नंबर जो व्हाट्सअप नंबर है eight two eight five eight nine four zero seven nine या मेरा कॉलिंग नंबर, इसके साथ आप जुड़े रहिए। कोई अगर क्वेरी हो आप मुझसे पूछ सकते हैं। Thank you दोस्तों।